हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel EDU update. आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक ऐसा कॉलेज जो कि काफ़ी ज़्यादा वेल नोन है पुणे यूनिवर्सिटी में। इस कॉलेज का नाम है doctor D Y Patil institute of management and research, जो कि पिंपरी चिंचवड़ में रिसाइड करता है और ये पुणे सिटी के अंदर में आता है। ये नेम ऑल ओवर इंडिया में काफ़ी ज़्यादा फेमस। हम लोग इस कॉलेज का आज कंप्लीट डिटेल देखेंगे, इसका इस्टेब्लिशमेंट ईयर्स देखेंगे, इसका Placements देखेंगे, इन इस कॉलेज में एडमिशन्स किस तरीके से लिया जाता है, Fee Structure, हर एक कंप्लीट चीज़ का हम लोग रिव्यू करेंगे। तो चलिए चलते हैं, मैं आपको इस कॉलेज का पर्टिकुलरली वेबसाइट पे ही लेकर जाता हूँ, क्योंकि आपको दोस्तों मालूम है कि मैं कभी भी डेटा से मिसलीड करना पसंद नहीं करता, क्योंकि ये करियर का सवाल है। तो चलिए चलते हैं कम डायरेक्टली इसके वेबसाइट। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहता हूँ कि अगर आप ये चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो इस चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको मेरे सारे ही लेटेस्ट अपडेटेड videos आते रहे। तो चलते हैं डायरेक्टली मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे। जैसे कि मैं डायरेक्टली आपको आप कॉलेज की वेबसाइट पे ही लेकर जाता हूँ। तो ये है कुछ कॉलेज की वेबसाइट, इस तरीके से दिखती है। इसका कंप्लीट नेम है doctor D Y Patil institute of management and research, जो कि पिंपरी में आता है। इस कॉलेज को नैक एक्रीडिएशन भी मिला हुआ है with the C G P of three point two nine और इसका ग्रेड है ए ग्रेड। और साथ ही साथ इसको ये एफिलिएटेड है सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी से। So at the end of the two years of your M B A you are going to get an degree from Savitribai Phule university only. So other than that, अगर हम लोग इंस्टीट्यूट डी टी कोड का हम लोग देखते हैं तो सिक्स वन ज़ीरो फोर। जब भी आप कैप राउंड में अगर इस कॉलेज को आप लेना चाहते हो तो आपको कैप राउंड में सिक्स वन ज़ीरो फोर जो कि इंस्टीट्यूट कोड है इस कॉलेज का, वो आपको चेक करना होगा। तो चलिए देखते हैं ये कॉलेज कौन-कौन से कोर्सेज प्रोवाइड करता है। तो कोर्सेज़ के अंदर ये दो कोर्सेज प्रोवाइड करता है, MBA और एमसीए। आज हम लोग पर्टिकुलरली वीडियो बना रहे हैं MBA कोर्स के लिए। तो चलिए देखते हैं ये MBA कोर्स में इनका क्या करिकुलम है। तो MBA कोर्स अगर हम लोग सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि इस कॉलेज का इंटेक MBA के लिए वन एटी सीट्स का है। Total one eighty seats is equal to twenty percent seats of institute level quota plus rest of the seats for cap round quota. So अगर इंस्टीट्यूट लेवल का सीट्स देखें तो हम लोग twenty percent is equal to thirty six. So out of one eighty seats thirty six seats इनके जो कि है वो मैनेजमेंट लेवल बोल सकते हो या फिर इंस्टीट्यूट लेवल कोटा के लिए है। अदर देन दैट ये जितने भी सीट्स बचते हैं वो सारे ही कैप राउंड के थ्रू हो जाता है सिलेक्शन। और इनका selection pattern as per D T E procedure है। एडमिशन पैटर्न जैसे हम लोग हर हर स्टेट में हमारे M A H C E T exams होती है, M B A C E T exams बोला जाता है MBA के अंदर एडमिशन्स लेने के लिए। तो वही सी, वही सी ई टी के स्कोर्स के बेसिस पे इस कॉलेज में एडमिशन मिलता है। अगर हम लोग बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखते हैं इस कॉलेज का, तो ओपन कैटेगरी के लिए यहाँ पे ग्रेजुएशन के लिए 50 परसेंटेज चाहिए और अदर देन ओपन कैटेगरी के लिए यहाँ पे 45% का यहाँ पे क्राइटेरिया दिया हुआ है। और जो साथ ही साथ इन लोग M B A C E T plus C MAT ये सारे एग्ज़ाम्स भी एक्सेप्ट करते हैं as an entrance test for this college. ये तो हो गई कोर्सेस और इंटेक की बात। अब हम लोग अब हम लोग देखते हैं Fee Structure की बात। इस कॉलेज में पर्टिकुलरली Fee Structure क्या है MBA स्टूडेंट्स के लिए। तो यहाँ पे जैसे कि दिया हुआ है कि ईयर 2021 से 2022 का जो बैच है, जो कि इस साल का बैच है, उसके लिए Fee Structure यहाँ पे डिफाइंड है कि one lakh thirty thousand पर कैंडिडेट ओपन कास्ट के लिए लगेगी। दोस्तों बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे पर ईयर वन लाख थर्टी थाउजेंड की फ़ीस है। अगर हम लोग कंप्लीट फ़ीस देखा जाए MBA की तो यहाँ पे टू लाख सिक्सटी थाउजेंड है और इसके अंदर कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है। सो जो भी फीस है ये ऑल टोटल यहाँ पे क्लियरली मेंशन की गई है। अगर हम लोग O B C, S C, E B C other categories की देखते हैं तो यहाँ पे क्लियरली MBA के लिए जो जो भी फीस है वो सारी यहाँ पे क्लियरली देखी गई है। अगर हम लोग ओपन कैटेगरी की बात करते हैं तो ओपन कैटेगरी का वन लाख थर्टी थाउजेंड है। तो इस तरीके से कुछ Fee Structure है इस कॉलेज का। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं इस कॉलेज का Placements. तो हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सी कंपनीज आती है, इस कैंपस विजिट करती है। तो हम लोग आर रिक्रूटर से चेक करते हैं। तो तो सबसे पहले तो हम लोग देखते हैं कि ईयर वाइज कितने किस तरीके से डिवाइडेड है और कितने नंबर ऑफ कंपनीज यहाँ पे आ चुकी है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं लेफ्ट हैंड साइड में, तो यहाँ पे क्लियरली मेंशनड है 2017 से 18 में 58 कंपनीज आई है कॉलेज में, 18 से 19 में 61 आई है और 19 से 20 में 72 आई है। तो इस ईयर का अगर हम लोग देखते हैं तो कंप्लीट 72 कंपनीज यहाँ पे आई हुई है और 72 कंपनीज के यहाँ पे नीचे में नेम भी दिए हुए हैं। तो काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनीज आती है इस कॉलेज में। बाईजूस आ रही है, आई डी बी आई आ रही है, विप्रो टेक्नोलॉजीज आती है, अदानी आती है, किर्लोस्कर आती है। तो काफ़ी वेल नोन ब्रांड्स इस कॉलेज में विजिट करते हैं। और यहाँ पे सो अगर पर्टिकुलरली हम Placements वाइज देखते हैं तो ये काफ़ी ये कॉलेज हम लोग एवरेज कह सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे लिमिटेड कंपनीज ही आती है। बट हम, अगर हम लोग एजुकेशन वाइज देखते हैं तो ये कॉलेज 1994 का है, जो कि काफ़ी पुराना है और यहाँ पे लेक्चरर्स भी काफ़ी अच्छे हैं। सो आपको नॉलेज वाइज ये कॉलेज काफ़ी अच्छा जाएगा। बट हाँ, अगर आप यहाँ से कॉलेज, इस कॉलेज से आप ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, बिकॉज यहाँ का प्लेसमेंट आपको बिलो एवरेज या एवरेज ही मिलेगा। हाँ, आपका यहाँ पे अगर हम लोग हाईएस्ट और लोएस्ट पैकेज का हम लोग बात करते हैं तो चलिए देखते हैं यहाँ पे Placements रिकॉर्ड देख लेते हैं इसको, इस कॉलेज का। तो यहाँ पे क्लियरली MBA में लिखा हुआ है कि जो हाईएस्ट पैकेज गया है वो 10 लाख का गया है।
जबकि एवरेज पैकेज यहाँ पे इन लोग क्लेम करते हैं 3.6 लाख पर एनम का। सो, आप आप समझ सकते हो कि थ्री से फोर लाख के बीच में अगर आपको एवरेज पैकेज मिल ही जाएगा और हाईएस्ट पैकेज ये लोग क्लेम करते हैं टेन लाख जो कि इसी साल बढ़ा है, वरना पिछले साल तक ये एट लैक्स पर एनम पे था। इस साल यहाँ यहाँ से बाईजूस के लिए स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए हैं जो कि टेन लाख का पैकेज लेकर गए हैं। तो अगर हम लोग रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो ये कॉलेज काफ़ी अच्छा है, बिकॉज आपको फ़ीस यहाँ पे पे करनी होती टू लैख सिक्सटी थाउजेंड और आप यहाँ पे एवरेज पैकेज आप मान के चलो तो यहाँ पे फोर लैख के नियर बाय आपको एवरेज पैकेज मिल ही जाता है। तो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छा है। बट अगर हम लोग दूसरे कॉलेजेस से कंपेयर करें, दूसरे हाई रेटिंग कॉलेजेस से कंपेयर करें तो यहाँ का एवरेज पैकेज थोड़ा कम है। तो इस तरीके से यहाँ पे डिवाइडेड है और कॉलेज का डिटेल्स भी यहाँ पे दिया हुआ है कि ईयर वाइज कौन कौन सी कंपनीज आई हुई है, यहाँ पे विजिट की हुई है और स्टूडेंट्स का भी डिटेल दिया हुआ है। तो यहाँ पे हर डिसिप्लिन्स के साथ में दिया हुआ है। जैसे फाइनेंस के स्टूडेंट्स का आपको दिखेगा सामने में काफ़ी सारी H C L technologies, then Enclaks Pune, L N T, so काफ़ी अच्छी अच्छी I T companies भी यहाँ पे विजिट करती है। International business, H R, marketing, so सारे ही यहाँ पे डिसिप्लिन्स में अच्छे अच्छे Placements गए हैं। अगर हम लोग ऑपरेशंस देखते हैं तो ऑपरेशंस का काउंट यहाँ पे थोड़ा सा कम है as compare to other specializations, और सप्लाई चेन का तो एक ही है। तो इस तरीके से फाइनेंस, मार्केटिंग एंड एचआर के लिए कॉलेज हम लोग वेल एंड गुड कह सकते हैं, जबकि ऑपरेशंस के लिए यहाँ पे उतना ज़्यादा वेटेज नहीं है। सो ये है, अगर हम लोग Placements परफेक्ट पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो इस तरीके से कुछ डिटेल्स यहाँ पे कॉलेज की वेबसाइट पे दिया हुआ है।
अगर हम लोग M B A C E T के कट ऑफ के बारे में बात करें इस कॉलेज के लिए, तो ये कॉलेज का cut off near by seventy percentile जाता है। सो अगर आपको इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो आपको सेवेंटी नियर बाय तो कट ऑफ क्लियर करना ही होगा ओपन कैटेगरी के लिए। Other than other than open category के लिए आपको सिक्सटी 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 फाइव में अगर आप लाते हो स्कोर्स तो आपको आसानी से ये कॉलेज में एडमिशन मिल जाता है। बट इस पर्टिकुलर पेंडेमिक के पर्टिकुलर ईयर में यहाँ पे थोड़ा सा एडमिशन का प्रोसेस चेंज हुआ है। अभी यहाँ पे लिखा हुआ है admissions to MBA program open first come first serve basis, just because A I C T का नया नॉर्म निकला है पर्टिकुलरली ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर्स के स्टूडेंट्स के लिए कि इस साल अगर आपको एडमिशन्स लेना है तो आप ग्रेजुएशन के मार्क्स पे भी ले सकते हो एडमिशन MBA के लिए। सो, इसके लिए कोई भी दूसरा आपको एग्ज़ाम्स नहीं देनी पड़ेगी। CAT, MAT, C MAT, C E T, आपको अगर आपके पास में किसी भी चीज़ के स्कोर नहीं भी है तो भी आपको MBA में आसानी से एडमिशन मिल जाएगा। तो इसी चक्कर में यहाँ कॉलेज के अंदर भी admission first come first serve के बेसिस पे यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है। अगर आपको ए आई सी टी के वो सर्कुलर के बारे में डिटेल जानना है तो आप मेरे लास्ट videos को विजिट कर सकते हो। होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और मुझे comment में बिल्कुल बता दीजिएगा कि आपको नेक्स्ट कौन से कॉलेज का रिव्यू चाहिए ताकि मैं उसको बनाने की जल्द से जल्द कोशिश करूँ।